हेलो दोस्तों कैसा आप साथ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में दोस्तों तो यह वीडियो में दोस्तों आपके लिए लेकर आया हूं में लेटेस्ट इंफर्मेशन MIUI 12 का अपडेट से डिलेटेड दोस्तों और साथ साथ जो है अलेजिबल डिवाइस भी बताऊंगा कि यह जो लेटेस्ट अपडेट है MIUI 12 का यह कौन-कौन से डिवाइस के लिए जो है अलेजिबल है और थोड़ा बो जो आपको नया इंफर्मेशन आया है वो देना है इस व वीडियो को शुरू करने से पहले यार यह चैनल में आपको MIUI से रिलेटेड और टेक इंफर्मेशन जो है मिलते रहेगा तो यह जरूर से अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है यह लाल वला बटन दबा के सब्सक्राइब जरूर से कर लिजेगा और बाज़ अगर बात करें eligible devices का तो यहाँ पे आप देख सकते हैं MI10, MI10 Pro, MI10 Youth Edition, MI9 का काफी सारे smartphones यहाँ पे included है और अगर नीचे हम लोग जाते हैं यहाँ पे अगर Redmi Series के phones ढूनते हैं तो यहाँ पे आपको Redmi K30 यानि की Poco X2 उसके नीचे अगर हम लोग जाते हैं तो Redmi K20 Pro है, Redmi K20 है, Redmi Note 8 Pro भी eligible है, Note 7 Pro है, और सारे साथ Note 7 है, Note 5 Pro भी है दोस्तों तो यहाँ काफी सारे Redmi के smartphone जो है, इस update के लिए eligible है, अगर बात करें कि यह update में क्या-क्या features देखने को मिलता है, तो यहाँ उसमें आपको bug fixes का ही update मिलता है, अभी फिलाल यह चाइना बीटा है, अगर आप जो इस आराम से अपना phone में download करके install कर सकते हैं दोस्तों, तो बात करें latest information का जो कि अभी नया leak हुआ रहा, तो मैं आपको बता देता हूँ, Redmi K20 Pro को जो है एक और MIUI 12 का update मिलना चालू हो गिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यह पहले खाली Redmi K20 को दिया गया रहा, लेकिन अभी जो है, finally Redmi K20 Pro को भी update मिलने लग गिया है दोस्तों, आप इसका भी version number देख सकते हैं, 12.0.09 है, और अगर बात करें यह update कैसा है, तो यह stable update है, MIUI 12 का 2.3 GB इसका size रखा गिया है दोस्तों, तो यही है सारा latest information, अगर आप बोले कि यह इंडिया में यह सारा जीतना भी update से हो कब तक आ जाएगा, तो उसके लिए हम लोग को थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक list, तो इस list के हिसाब से ही जो आपको rollout मिलेगा, इंडिया में आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले जो है global devices को दिया जाएगा, और उसी के बात जो है, 10 स 20 दिन बाद जो है आपको इंडिया में भी update देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जून का महिना में यह सारे devices को update दे दिया जाएगा, गलोबल में, तो उसके बाद जो है आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा, और जुलाई का महिना से ल के अगस्ट तक आपको अब्रेट्स देखने को मिल जाएगा दोस्तों आप देख सकते हैं Redmi Note 8 है Redmi Note 7 है 5 है 6 है और सारे सब बजट कैटिगरी के फोन और थोड़े बहुत प्रीमियम सेग्मेंट के फोन जिसे के Poco F1 Poco X2 यह सब भी जो है second batch में included है दोस्तों तो obviously यह थोड़ा लिए बाबाई दोस्तों इस वीडियो के लिए आप सब्सक्राइब कीजिएगा अगर अभी तेक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों